इस्टूडेंस आज हम इस वीडियो में कम्प्लीमेंटरी फंक्शन किस तरह से लिखा जाता है पार्शल डिफरेंशल इक्वेशन विद कॉंस्टेंट कोफिशेंट्स के केस में तो वो जानते हैं तो टोपिक आज का हमारा है Complementary Function of Linear Partial Differential Equation with Constant Coeficients तो जब हम कहते हैं Complementary Function तो Complementary Function और Particular Integral ये तो हम तभी लिखते हैं जब Differential Equation का जो order है वो एक से ज़्यादा हो इसका मजब यहाँ पर order more than one है Complementary Function किसी भी Differential Equation में आप तभी बताते हैं जब उसका order एक से ज़्यादा होता है दूसरी condition आती है linear अब linear से मतलब है कि उसकी degree one है तो हम क्या पढ़ रहे हैं Complementary Function of Linear Partial Differential Equation With Constant Coeficients With Constant Coeficients यानि जो उसमें partial differential coefficients होंगे उनके जो coefficient हैं वो constant होंगे तो इसको हमने दो कैटेगरी में लिखा है एक non-homogeneous और दूसरा homogenous तो किनको non-homogeneous और किनको homogenous कहा जाता है वो समझते हैं कि किसी भी partial differential equation of order more than one and degree one with constant coefficient उसे हम इस तरह से लिख सकते हैं f d d dash z equal to a function in x1 तो जो left hand side पर आप लिख रहे हैं f d d dash ये क्या है ये function है d और d dash में जिसे linear differential operator भी कहा जाता है linear differential operator क्योंकि इसे पर operate हो रहा है z है तो हम किसे भी differential differential equation को इस formoken री पर्जेंट कर रहे हैं जहां पर d रे पर्जेंट करता है डे अपॉँञ डे और d dash री पर्जेंट करता है डेल अपॉँञ उसे हम उसे रिपर्जेंट कर दे हैं जो तसे हम जर्चलक री पआरस से लिठ вопросы लिगेशन को लिख रहे हैं कौन सी पार्शे डिफेरेंशल इक्वेशन जो लीनियर फोर्म में हैं अब जहां पर हम देए नोन होमोजीनियस तो नोन होमोजीनियस से हमारा यह मतलब हुआ कि यह जो लीनियर डिफेरेंशल ओपरेटर यहां पर लिखा है यह एक ऐसा फंक्शन है जो डी और डी डेश में नोन होमोजीनियस है जैसे यहां पर इस एक्जांपल में देखें इसमें जो फ़स्ट अर्माई है उसमें डी डेश पर दो पावर है ऐसे डी डेश पर भी लेकिन आगे जो टरम है उसमें डी की पावर वन है तो यहां पर डी डी जीरो है इसमें D भी नहीं है, D डेश भी नहीं है, it means यहाँ पर ऐसी टर्म आ गई है, इस F, D, D डेश में, जिनमें सभी की पावर सेम नहीं है, और पावर सेम नहीं है, it means वो non-homogeneous है, तो non-homogeneous means इस तरह के F, D, D डेश, जिनमें degree सेम हर टर्म में नहीं आती है, और homogeneous कौन से है, homogeneous वो होंगे, जो D और D डेश में homogeneous function बनते हैं, जिसमें D, D डेश जो भी टर्म आई हैं, उन सभी टर्म की degree सेम होती है, तब आप करें कि वो homogeneous है, तो हम यहाँ पर linear partial differential equation with constant coefficient को दो category में divide करके चल रहे हैं, पहला वो जिसमें हम कहरें non-homogeneous form और दूसरी homogeneous form और यह depend करती है, F, D, D dash function पर कि अगर F, D, D dash non-homogeneous है तो हम इसको non-homogeneous कह रहे हैं, अब जो यह non-homogeneous form है, इसे भी दो category में आगे divide करना होता है, क्या-क्या है, the linear differential operator F, D, D dash are of two types, यह दो तरह का हो जाता है, जो F, D, D dash होता है, किसमें non-homogeneous form में, कौन-कौन सी दो तरह का, F, D, D dash is reducible as a product of linear factors, कि वो जो आपके पास F, D, D dash है, वो non-homogeneous है, लेकिन उसको दो अलग-अलग, नोग, दो factor में उसको resolve किया जा सकता है, किस तरह से, जैसे एक factor यह बना, और एक factor यह बना, दोनो factor का product, यह F, D, D dash है, जिसे हमने resolve कर लिया है, linear factors में, मैंने यहाँ पर equal to zero, इसलिए ले लिया है, क्योंकि हम केवल complementary function की बात कर रहे हैं, और complementary function का मतलब होता है, कि left hand side का solution, तो हमने right side को यहाँ पर zero लिख दिया है, अब यह जो linear factors यहाँ पर आए है, इनका जो complementary function है, उससे हम ऐसे लिखते है, e raised to the power k1 x, k1 यहाँ पर यह constant term होगी, जिसमें D और D dash नहीं है, e power k1 x, a function and y plus m1 x, m1 D dash का coefficient है, with minus sign, plus इसी तरह से दूसरे function के लिए, e raised to the power k2 x, f2 y plus m2 x, अब जितने ही यह factor होगे, उतने ही यहाँ पर function f1, f2, f3 यह साब आते जाएंगे, तो यह तो तब है, cf लिखने का तरीका, जबकि f d, d dash जो है, उसे हम reduce कर सकते हैं, as a product of linear factors, लेकिन अगर उसे linear factor में reduce ना कर सकें, इसका एक example देखिए, कि यहाँ लिखा है, d minus d dash square, z equal to 0, अब non-homogeneous form है, क्योंकि यहाँ पर degree 1 है और यहाँ पर degree 2 है, लेकिन इसके कोई factor हम नहीं कर पाएंगे, तो जब हम factor ही नहीं कर पातें, तो उसे हमने कहा है, टू linear factors, इन्हें linear factors में नहीं लिखा जा सकता, तो फिर हम यहाँ पर cf के लिए trial method यूज करते हैं, trial method क्या है, कि आप try करते हैं, आप assume कर लेते हैं, कि यहाँ पर z equal to a e raise to the power hx plus ky, इस partial differential equation को satisfy करता है, तो यह step wise यहाँ पर है, कि आपने एक suppose किया, कि get equal to a e raise to the power hx plus ky, इस partial differential equation को satisfy करता है, जब satisfy करता है, तो आप इससे satisfy कराएंगे, तो आप यहाँ से delz upon delx, delz upon dely, इन सब values को लेकर, जो भी question आपको दिया है, उसमें इसको put कर देंगे, तो step 2 में क्या करते हैं, solve f d, d dash a e raise to the power hx plus ky equal to 0, इसमें यहाँ पर z की value होने put कर दें, और इससे solve कर लेते हैं, solve करने पर या तो आप h की value k में find कर लेते हैं, या फिर k की value h में find कर लेते हैं, यानि या तो k को h में बना दो, या h को k में, जो भी आपको easy लगता है, फिर क्या करते हैं, next step में, putting the value of h in k, और the value of k in h in z equal to this, आपने क्या माना था, कि z equal to a e raise to the power hx plus ky, उसका एक solution है, उस solution में, अगर आपने h को k में बता कर लिया है, तो h की value k में put कर देंगे, और अगर k को h में put किया है, तो k की जगहा पर h में जो value आई है, उसे put कर देंगे, तो इस तरह से, हम यहाँ पर, z equal to इतने में, h या k जो भी आपने सोल किया, उसकी value put करेंगे, अब last और finally इसमें यह होता है, कि आप उस complementary function को, general form में कैसे लिखते हैं, तो वो जो general solution है, उसमें आप इसी value में, जो a e raised to the power hx plus k y है, उसमें आप sigma लगाते हैं, और कहते हैं कि यह इसकी general form है, यह इसका general complementary function है, कब जबकि यह irreducible form है, जबकि हम इसे linear factor में result नहीं कर पाते हैं, और अगर linear factor में result हो रहा है, तो हमने देखा कि इस तरह से functions में उसको लिख लिया जाता है, लेकिन अगर factors ऐसे बन जाएं, कि वो repeat हो जाएं, whole square की form है, तो एक इस factor दो बार repeat हो गया है, तो अगर ऐसा होता है, कि मैंने यहाँ पर d minus mt dash minus k, d minus mt dash minus k, के दो factors सेम हो गए, यानि m1 और m2 इक्वल है, k1 और k2 इक्वल है, तो जब repeated factors होंगे, तब इसमें, z equal to e raised to the power kx के वही constant term है, f1 y plus mx plus x f2 y plus mx आता है, आपको याद होगा कि इसी तरह से ordinary differential equation में भी repeated roots के लिए condition आती थी, कि एक value लिखते थे और दूसरे में x को multiply करके लिखते थे, तो ये तो हुआ आपके लिए non-homogeneous partial differential equation का complementary function, लेकिन अगर homogeneous form हो, तो homogeneous form में कभी भी ऐसा होता नहीं है, कि उसके linear factor ना बने, हमेशा इसके linear factor बनेंगे ही, तो इसनी जो इसमें दो category थी, इसमें ऐसी दो category नहीं होती, क्योंकि हमेशा linear factors possible हैं, अब वो linear factors अगर इस तरह से हैं, d-m1, d- d-m2, d-d- z equal to 0, तब हम उसका C F complimentary function, इस तरह से लिख देते हैं, function f1 और f2 में, जो यहाँ पर d-'s का coefficient m1 है, वो यहाँ पर x के साथ о選 आता है, और d-'s का coefficient m2 हो इस तरह सु, तो दो function यह बनते हैं, f1 y plus m1 x plus f2 y plus m2 x लेकिन इसकी case में भी अगर ऐसा हो जाए कि roots repeated हो जाए यह दोनों value repeat हो जाए जो factors लिखें वो m1 m2 ना आकर के उनमें दोनों में एक ही value आ जाए d minus md dash और d minus md dash z यानि m1 और m2 दोनों equal हो जाएं अगर दोनों equal हो जाएंगे तब उसका complementary function हम इस तरह से लिखेंगे वही हमारा method है कि एक में हम x से multiply कर देते हैं तो इस तरह से हम complementary function लिखते हैं linear partial differential equation with constant coefficient का अब हम इसको देखें कि actual में यह वाली वाली जो हमारे पास आ रहे थे तो उससे हमने यह कैसे बनाया है कि इसका complementary function ऐसे होगा तो इसको हम समझते हैं कि यह derivation कैसे हुआ है d minus m1 d dash minus k1 z equal to 0 यह एक factor ले लिया गरा है d z minus m1 d dash z minus k1 z equal to 0 यह dal z upon dal x है minus m1 dal z upon dal y और इसे right side पर लेने के वन जैट को तो यहां पर इसे हम पी लिखते हैं यह क्यूं है और इक्वल टू के वन जैट अब यह एक तरह की ऐसी एक्वेशन बनी है जो पार्शल डिफ्रेंशल एक्वेशन और फस्ट ओडर है जिसमें पी और क्यूं है और यह पी प्लस क्यूं क्यूं इक्वल टू आर की फोर्म है जिसे हम क्याते हैं लेग्रांजिस फोर्म तो लेग्रांजिस फोर्म को सॉल करने के लिए हम लेग्रांजिस उक्वेशन यूज करते हैं तो देखें कितना इजी सा प्रूफ है यह डी एक्स अपॉन वान दी य अपॉन माइनस एम वन और दी जैड अपॉन के वन जैट इस तरह से अब जैसे आप लेग्रांजिस मेधड में करते हैं इसके पेर बना करके सॉलूशन बनाएंगे टेकिंग वन एंड टू इन दोनों को लें तो यह जाएगा माइनस में एम वन डी एक्स इक्वल टू दी वाई यहाँ पर कॉंस्टेंट ओफ इंटेग्रेशन लें सपोज ए ले लिया ए माइनस एम वन एक्स इपल टू वाई यह कहीं कि एक्वल टू वाई प्लस एम वन एक्स अब इसी तरह से हम फर्स्ट और थर्ड को लें तो यह बनेगा के वन डी एक्स इक्वल टू दी जैड अपॉन जैड के वन एक्स इक्वल टू लॉग जैड और यहाँ पर एक कॉंस्टेंट ओफ इंटेग्रेशन जिसे हम लोग भी ही लिख रहे हैं के वन एक्स इक्वल टू लॉग ये राइट साज जाने पर माइनस होगाँ लॉग की प्रोपर्टी से जैड अपॉन बी आ जाएगगा इस इंप्ला-ईजै अपॉन दी इक्वल टू के वन ए रेक्स तस्टिजट तुद इस तरह की फोर्म बनी अब इसमें z equal to आता है b e raise to the power k1 x लेकिन b जो function है a में तो z equal to e raise to the power k1 x तो as it is रहा और हमने कहा कि b जो है वो function है a में z equal to e raise to the power k1 x और function है a में और a equal to है y plus m1 x तो इस तरह से z की value हमारी ये बनती है तो जो factor हमने लिया था d minus m1 d dash minus k1 z equal to 0 उससे ये बना e raise to the power k1 x function y plus m1 x तो हम question में direct इसको ऐसे use करें ने suppose ये यहां पर ऐसे होता d plus 2 d dash minus 1 z equal to 0 तो z equal to बनेगा हमने इसको compare किया इस वाले factor से तो यहां पर m1 की value तो minus 2 है और k1 की value 1 है अब k1 1 है तो ये e power x हो गया और ये minus m1 की value minus 2 है तो इस तरह से हमारा ये function बन जाता है तो जो factor है वहीं से हम m की और k की value लेकर के put कर लेते हैं तो एक factor है दो factor है जितने भी factor है उसी तरह से उनके लिए अलगला function plus होते जाते हैं तो ये है complementary function लिखने का method linear partial differential equation with constant coefficient के case में